नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। ठंडी में ना ज़्यादा कुछ ना मतलब मज़ेदार मज़ेदार खाने का बहुत ही मन करता है। ख़ास करके ना मेरे घर पे तो सबको Medu Vada बहुत ही पसंद है। अब देखिए Medu Vada बनाने के लिए सबसे पहले दाल को भिगो ये सब करें तो उसमें काफ़ी ज़्यादा है ना बस ऐसा हो जाता है कि नहीं बनाने, इतना ज़्यादा हो जाता है ना लंबी प्रोसेस। तो आज मैंने सोचा एकदम बढ़िया से चावल के आटे में से कुरकुरे वड़ा बनाते हैं, Medu Vada, जो खाकर इतना मज़ा आ जाएगा ना आपको, और बनाने में भी काफ़ी सिंपल है। उसके लिए आपको एक बाउल लेना है और इसमें हम, अंदर हम डालेंगे चावल का आटा यानी कि rice flour. ये मैंने दो कटोरी डाला है और आधी कटोरी दही डाल देनी है। स्वाद के अनुसार नमक डाल दीजिए, एक चौथाई चम्मच हींग, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट और ढेर सारे धनिया के पत्ते एकदम ताज़े ताज़े, और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका बैटर बनाना है। एकदम लिक्विड ही यानी कि एकदम पतला बैटर बनाना है, पर ध्यान रखिए एक साथ ही पानी आपको नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालना है। और सच बता रही हूँ, ये जो इंस्ट आप इसे ना इंस्टेंट वड़ा भी कह सकते हैं। अगर कोई अचानक से घर पर मेहमान आ गया है तो भी आप ये बना सकते हैं। काफ़ी झटपट से खाने में मज़ा आ जाती है। अगर आपको भी ऐसा लग रहा है कि कुछ मज़ेदार सा खाना है तब भी आप ये बना सकते हैं। काफ़ी मज़ेदार रेसिपी है और बनाने में भी बहुत ही सिंपल है। देखिए थोड़ा थोड़ा कर कर ही पानी डालना, भले ज़्यादा इसमें पानी डलेगा पर थोड़ा थोड़ा कर कर ही डालना है और अच्छे से इसे मिक्स करते जाना है। इसका पतला बैटर बनाना है। पतला बैटर इसलिए बनाना है क्योंकि इसे हमें पकाना भी है। तो बस इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते जाए। मेरा इसमें ना टोटल यूज़ हुआ एक बड़ा ग्लास जितना मैंने पानी डाला, फिर थोड़ा सा और डाला। तो बस मैं आपको बैटर की कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ, बस इस तरह से होनी चाहिए। तो अच्छे से इसे मिक्स करते रहिएगा, क्योंकि देखिए कभी-कभी ये जो चावल का आटा है ना ज़्यादा पानी सोख करता है, कभी-कभी कम करता है, इसलिए मैं आपको एक परफेक्ट मेजरमेंट नहीं बता पा रही हूँ पानी का। देखिए बस ऐसा होना चाहिए, पतला सा बैटर। अब यहाँ पर ना गैस को ऑन नहीं करना है, यानी कि गैस को नहीं जलाना है। सबसे पहले कढ़ाई में हम ये जो हमने बैटर तैयार किया पतला वाला, ये हमें डाल देना है। तो बस इस तरह से ये बैटर को डाल दीजिए और बैटर को डालने के बाद आपको गैस को ऑन करना है। पहले से आप कर देंगे ना तो नीचे जाके ये चावल का आटा है ना जम जाएगा, तो आपको ये बात का ध्यान रखना है। फिर ही गैस को ऑन करें और इसे लगातार चलाते जाएं, क्योंकि चावल का आटा नीचे जाके जम सकता है या इसकी ना गुठलियाँ बन जाएगी, लम्स हो जाएँगे, फिर आपको मिक्स करने में ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। इसलिए लगातार इसे चलाते जाए और इसे पकाते जाए। जैसे जैसे ये पकता जाएगा ना, ये ना एक थिक कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। तो बस लगातार चलाते जाएँगे ना, आप देखिए इसके अंदर जो हमने पानी डाला था वो पानी सोख होता जा रहा है और ये Medu Vada आप शेप दे सके ऐसा एक आटे की तरह, सॉफ्ट आटे की तरह हो जाएगा। तो बस लगातार चलाते जाए, तकरीबन चार से पाँच मिनट लगेंगे, क्योंकि पानी ये जल्दी से सोक कर लेता है चावल का आटा। तो बस लगातार चलाते जाना और पकाते जाना है। देख सकते हैं कुछ इस तरह से ही हो गया है, कढ़ाई को छोड़ना शुरू कर दे, तब तक आपको इसे पकाना है। जैसे कि मैंने आपको कहा तकरीबन चार से पाँच मिनट लगेंगे इसे पकने में। तो कुछ ये इस तरह से हो जाए, आप देख सकते हैं कुछ ये इस तरह से हो जाए, कढ़ाई से भी ये छूट रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस को बंद कर लेंगे। गैस को बंद करने के बाद इसे ढककर हम पाँच मिनट के लिए रख देंगे, पाँच से दस मिनट तक। पाँच से दस मिनट के बाद ढक्कन को खोल लीजिए और आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से होना चाहिए। अब इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं बाउल में निकालने के बाद हाथों पर हम थोड़ा सा तेल लगा लेंगे, बिल्कुल थोड़ा सा, और ये थोड़ा सा पोर्शन ले लेंगे और इसके हम Medu Vada बनाएंगे। जैसे हम वो वाले बनाते हैं बस वैसे ही। आप देख सकते हैं बीच में छोटी वाली उंगली से होल कर लेंगे। आपके आपके ऊपर है आप इसकी साइज़ कैसे रखते हैं, इसे बड़े भी बना सकते हैं, इसे छोटे भी, मैंने मीडियम साइज़ के बनाए। और ध्यान रखें इसे जब आप फ्राई करें यानी कि तले ना, तो इसके लिए जो तेल है वो अच्छा गर्म होना चाहिए। ठंडे तेल में बिल्कुल भी ना डालें, अच्छे गर्म तेल में बस इस तरह से ये Medu Vada डाल दे, एकदम ये कुरकुरे हो जाए, अच्छा सुनहरा कलर आ जाए, तब तक आपको इसे फ्राई कर लेना है। आप देख सकते हैं ये कितने मज़ेदार लग रहे हैं। तो बस एकदम कुरकुरे लगते हैं, इतने मज़ेदार लगते हैं, जितनी मैं तारीफ़ करूँ उतना कम है। बहुत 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 ही टेस्टी लगता है। बस आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, ध्यान यही रखना है कि पतला सा बैटर बनाना है। फिर जब आप ये बैटर को कढ़ाई में डालें तब आपको गैस को ऑन नहीं करना है, लगातार इसे चलाते जाए बैटर को और Medu Vada का शेप बहुत ही आसानी से बन जाएगा। लीजिए इसी तरह से मैंने ये सारे तैयार कर लिए हैं और शेप बनाने में भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती, आप देख ही सकते हैं। तैयार है बढ़िया से एकदम इंस्टेंट वाले चावल के आटे के ये Medu Vada. अब आप चाहें इसे हरी चटनी या फिर केचप या फिर कोई भी चटनी के साथ खाएं या चाय के साथ लीजिए। ठंड के मौसम में ये इतने मज़ेदार लगते हैं ना। ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स बताइएगा कैसी लगी रेसिपी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.